ओम नमस्षिवा दोस्तों, आज मैं आपको लाल किताब के कुछ ऐसे सुत्रों के बारे में बताऊंगा, जिससे कि आप जिसकी भी कुंडली देख रहे हो, अगर आप वो सुत्र लगाते हो, तो आप उन पर एक बहुत ही अच्छा इंप्रेशन जमा सकते हो, स्वाइए स्टा उसके बार दूसरा सुत्र, जिनका भी बुद्ध पांच में या छटे होस में हो, ऐसे लोग जो भी बोल देंगे वो हो जाता है, ऐसे लोग जो भी बिना सोचे समझें बोल दें, बुरा या अच्छा वो हो जाएगा, उसके बार तीसरा सुत्र, जिनका भी बुद्ध साथ में हाउस में है, 7th हाउस में है, तो ऐसे लोग जो बोलेंगे सामने वाले को वो उनके लिए अच्छा हो जाएगा, पर ये चीज खुद पे लागू नहीं होती, उसके बाद जिनका भी शुकर 6 हाउस में है, छटे हाउस में है, ऐसे लोगों की वाइफ की अक्सर तबेत खरा देना चाहिए, और हमेशा बालों में गोल्डन क्लिप लगा के रखा, बहुत ये अच्छा उपाया है इसका, इसके बाद पांचमा सुतर, जिनका भी शनी 9 में या 11 हाउस में हो, ऐसे लोगों को अक्सर देखा गया है कि इनको हमेशा तीन प्रोप्टिस मिलती है, या तीन विहाईकल, कार, बाइक से हमेशा इनको तीन ही मिलते हैं, और इनको कभी भी इनको तीन नहीं होने देना चाहिए, हमेशा इनको दो रखना चाहिए, और तीसरे को हमेशा सेल करते रहना चाहिए, ये भी इसकी रेमेडी है, उसके बाद छटा सुतर, जिन लोगों की कुंड ख्राब रहती हैं और इनकी लाइफ में हमेशा उतार चड़ाव चलते रहते हैं उसके बाद सातवा सुतर, जिनका भी चंद्रमा जटे हैं उसमें, ऐसे लोग हमेशा अपने घर से दूर रहते हैं, यहां तो ऐसे लोग फोरण में सेटल होते हैं और ऐसे लोगों की मम्मी यानि की मा इनकी हमेशा में एडिसन कोई ना कोई चलती रहती है उसके बाद आठमा सुतर जिनका भी राहू पहले घर में हो ऐसे व्यक्ति के फादर को या तो हार्ट अटैक रिलेटेड इशू होते हैं या हार्ट के लेटेड इशू होते हैं और ऐसे व्यक्ति की फादर की देथ अकसर देखा गया की तीस साल से पहले ही हो जाती है उसके बाद नौवा सुतर जिनका भी मंगल छटे हाउस में हो ऐसे लोगों के घर में हमेशा कुछ ना कुछ मिठा पड़ा रहेगा और ऐसे लोगों के जितने चाचा होते हैं इनके हमेशा उतने ही बेटे होते हैं उधारन के लिए अकर इनका दो चाचा है तो इनके दो ही बेटे होंगे अगर इनका एक चाचा है तो इनके एक ही बेटा होगा उसके बाद जिनका शनी थाड़ा उसमें है जिनका भी शनी थर्ड है उसमें है ऐसे लोगों के जबर्दस्ती की प्रॉप्टी मिलती है जबर्दस्ती की प्रॉप्टी का मतलब यहां तो कोई कलीग यहां कोई ना कोई आके इनको प्रॉप्टी दिलवा ही देता है उसके बार ग्यारमा सुतर जिनका भी शनी पहले घर में हो ऐसे लोगों के घर पे अक्सर दारू की बोटले देखी गई है ऐसे लोग बेशक दारू पीते हो या ना पीते हो इनके घर पे हमेशा बोटले मिलेंगी और इनकी शादी के बाद इनके ससुराल की बहुत रखी होती है उसके बाद बारमा सुतर जिसका भी शनी सिक्थ हाउस में हो ऐसे लोगों को अक्सर चमडे के चमडे वाली चीजे गिफ्ट मिलती है ऐसे लोगों को यह तो चमड़ की belt यह चमड़ का पर्स यह फिर चमड़ की शूद हमेशा gift मिलते हैं अक्सर देखा गया कि इनको चमड़ का पर्स हमेशा gifted आता ही आता है और इनको यह कभी भी नहीं ही रखना चाहिए उसके बार तेर माज उतर जिनका भी सूरे सेकंड हाउस में होता है ऐसे लोगों अकसर गिफ्ट्स मिलते रहते हैं और इनको कभी कई गिफ्ट फ्री में नहीं लेना चाहिए सुनने में थोड़ा बुरा लग रहा होगा पर इनके लिए गिफ्ट लेना अच्छा नहीं रहेगा ऐसे लोगों को गिफ्ट के बदले कुछ नहीं कुछ दे देना चाहिए उसके बाद 14 चोदमा सुतर जिनका भी चंदरमा आठमे घर में हो ऐसे लोगों के घर पे अकसर फोरन करंसी होती है या फिर उनके वॉलेट में फोरन करंसी ज़रूर होती है इन लोगों को फोरन करंसी बिलकुल नहीं रखनी चाहिए उसके बाद इसका पंदरमा सुतर जिनके भी 15 सुतर उसके बाद इसका 15 सुतर जिनका भी बुद सेकंड आउस में हो ऐसे लोगों के घर पे हमेशा खराब घडिया होती है या फिर उनके गोले मिलते है ऐसे लोगों को घर पे कभी बंद घडिया नहीं रखनी चाहिए और उनके गोले कभी भी नहीं रखने चाहिए उसके बाद 16 सुतर 16 सुतर जिनका भी सूरे 12 हाउस में हो ऐसे लोगों को अकसर घडियां गिफ्ट में मिलती है उसके बाद मैं आपको बताऊँगा स्तारमा सुतर जिनका भी चंदरमा 2 हाउस में हो ऐसे लोगों का जनम अकसर ground floor से उपर होता है या तो first floor पे होगा या second पे होगा इन लोगों का जनम कभी भी ground floor पे नहीं होगा उसके बाद मैं आपको बताऊंगा अठार्मा सुतर जिनका भी राहू दूसरे घर में हो ऐसे लोगों के घर में चोरी जरूर होती है और ये हमेशा दिन के समय में होती है इसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसका नाइंटीन सुतर उनिवा सुतर जिनका भी राहू पहला, दूसरा या फिर पांचमे घर में हो ऐसे लोगों के दान्त अक्सर टेड़े मेड़े देखे गए हैं और ऐसे लोगों के दान्त के उपर दान्त भी हो सकता है और ऐसे लोगों का वेंपायर टीथ जिसे हम बोलते हैं ऐसे दांत भी होते हैं उसके बाद मैं आपको बताऊँगा इसका बीसमा सुतर ट्वंटी सुतर जिनका भी शुकर पहले घर में हो ऐसे लोग जब भी बाहर निकलेंगे हमेशा रेडी होके निकलेंगे और ऐसे लोग दिन में दो से तीन बार कपड़े चेंज करते ही करते हैं और ऐसे लोग अगर कहीं भी कुछ खरीदने निकले लेने एक चीज जाते हैं और हमेशा चार चीजे लेकर वापस आते हैं जिनका भी शुकर पहले में हो ऐसे लोग खर चालू कह सकते हैं या इन्हें चीजों का बहुत शुकर होता है ऐसे लोग हमेशा चीज लेने जाते हैं और चार लेकर घर पे वापस आते हैं आज के लिए इतना ही और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कुछ 20 नए सुत्रों के बारे में जिसको भी आप अगर किसी की कुंडली पे लगा के प्रडिक्ट करोगे तो अगले पे आप एक बहुत ही अच्छा इंप्रेशन जमा सकते हो सोगाज के लिए इतना ही और चैनल को सब्सक्राइब करें